दोस्तों, नाश्ता ऐसा हो जो बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आए, घर में खासकर बच्चों को तो बहुत ही पसंद आए, जिसे आप लंच बॉक्स में भी दे सक, दे सके। तो आज ऐसा ही नाश्ता बना के तैयार करेंगे। आधा कटोरी सूजी से और दो उबले हुए आलू लेंगे हम इसमें, और बहुत बढ़िया नाश्ता बनता है। चलिए तो इसे बनाना शुरू करते हैं। एक मिक्सी जार लेंगे और मिक्सी जार में सबसे पहले हम सूजी डाल लेंगे। फिर हम ये दोनों आलू फोड़ के डाल लेंगे। हाथों से ही हम इन्हें फोड़ लेंगे, यानी मैश कर लेंगे। दोस्तों, मैं हूँ आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे सभी को। अब दोनों आलू को अच्छे से इसमें मैंने फोड़ लिया है। आधा चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। नाश्ता देखने में भी बहुत सुंदर लगे, खाने में टेस्टी लगे तो एक चम्मच इसमें कुकिंग ऑयल डाल देंगे। बहुत चिकना सा बनके तैयार होगा ये बैटर। अब इसे हम पीस लेंगे। अगर आपको जरूरत लगे तो आप इसमें तीन चार चम्मच पानी भी डाल सकते हैं। और अब एक बाउल ले लेंगे और उसमें हम इसे निकाल लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हमें थिक रखना है इसे। यूट्यूब पर आपने बहुत सारे नाश्ते देखे होंगे, लेकिन इससे ज़्यादा आसान नाश्ता कोई नहीं देखा होगा, जिससे आप एकदम बच्चों का पेट भी भरेगा और बिल्कुल हेल्दी है ये। इसे पानी के मेजरमेंट को ध्यान रखना पड़ता है कि पानी नहीं डालना है और डाले तो दो तीन चम्मच से ज़्यादा नहीं। अब इसे अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए इसमें साबुत जीरा डाल देंगे, एक चम्मच कुटी लाल मिर्च डाल देंगे। अगर बच्चे कम खाते हैं तो इसे आप स्किप कर सकते हैं, मिर्च कम खाते हैं तो आधा चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला है। और दो बिल्कुल ये तीखी मिर्चें नहीं है, बच्चों को भी आप खिला सकते हैं। दो हरी मिर्च भी काट के इसमें डाल दी है मैंने बढ़िया से। अब आधा चम्मच हम भुना जीरा डाल लेंगे इसमें और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आजकल वैसे भी बहुत ज़्यादा भयंकर वाली गर्मी हो रही है ना, तो इस वजह से जल्दी से किचन से निकलने का मन करता है। इसे दो तीन मिनट ना हम बहुत अच्छे से फेंट लेंगे, फ्लफी सा कर लेंगे और फिर एक गिलास लेंगे और पन्नी हम कोई भी ले सकते हैं, जो सब्जी की पन्नी होती है वो भी ले सकते हैं या कोई भी दूध वाली पन्नी ले सकते हैं। एक गिलास में हम इस तरीके से हम इसे लगा के तैयार करेंगे। इससे नाश्ता बहुत आसानी से बन जाएगा। अब चम्मच से हम एक एक चम्मच करके हम ये बैटर इसमें डाल लेंगे और इससे क्या होगा ना, आप चम्मच से भी बना सकते हैं इस नाश्ते को, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इससे बहुत जल्दी बनके तैयार होगा। तो इस पन्नी में हम फटाफट से रबड़ लगा लेते हैं। ये रबड़ भी नहीं है, मैं तो रबड़ ही नहीं लगा रही हूँ। इसे हल्का सा मोड़ लेंगे और साइडों से हम कैंची की मदद से थोड़ा सा इसका बड़ा छेद काटेंगे, इस तरीके से काट लेंगे। सबसे अच्छी बात इस नाश्ते की है कि गर्मी में तला भुना खाने का मन नहीं करता, बहुत कम तेल से बनता है। थोड़ा सा हम कुकिंग ऑयल डालेंगे तवे के ऊपर, लोहे के तवे पे बनाइए या नॉनस्टिक तवे पे बनाइए, जैसे मर्जी आप बनाइए, परफेक्टली बन के तैयार होगा नाश्ता। इस तरीके से थोड़ा सा तेल को हम फैला लेंगे, कुकिंग ऑयल को हम इस पर। सरसों के तेल में बनाए तो बहुत अच्छा है, देसी घी में बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। और इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा छोटे छोटे से हम गोल गोल पीसेस इसके इस तरीके से फैलाएंगे टिक्की की शेप में। और इससे क्या होता है, पन्नी में डालने से बहुत जल्दी जल्दी बन जाते हैं, क्योंकि आप प्लेट भर के बनाएंगे और एक भी नहीं बचेगा। बच्चों को इतना पसंद आएगा और बड़ों को तो बहुत पसंद आएगा।
तो इस तरीके से थोड़ी थोड़ी सी मैंने इस पर चिली फ्लेक्स डाल दी है। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं, ना डालिए, टेस्ट बरकरार वैसा ही सेम आएगा, बस देखने में थोड़ा सा और अच्छे लगेंगे। दोस्तों गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है ना, मन ही नहीं करता है कि किचन में एक्स्ट्रा थोड़ा सा भी हम पाँच मिनट भी एक्स्ट्रा रुकें। तो इस ये वाला नाश्ता बनाएंगे तो ये बहुत जल्दी बन के तैयार होता है सच में, और बच्चों को बहुत पसंद आएगा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आप कहाँ से ये रेसिपी देख रहे हैं मुझे ज़रूर कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी, बुरी लगी, जैसी भी लगी तो आप ज़रूर बताइएगा मुझे। देखिए दोनों तरफ से हमें इन्हें उलटते पलटते सेक लिया और थोड़ा थोड़ा सा प्रेस करते हुए बिल्कुल बढ़िया सा बना के तैयार कर लिया नाश्ता। अब हम इन्हें एक एक करके डिश आउट कर लेंगे। और बहुत जल्दी बनता है तो भैया कितना ही बना लो, बचेगा भी नहीं, प्लेट में एक भी पीस नहीं बचता है। सो उसके साथ ग्रीन चटनी के साथ कैसे भी खाइए, तोड़ के भी मैंने इसे दिखाया, बहुत बढ़िया नाश्ता बनता है। पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी रेसिपी के साथ। बाय बाय।